फ्रेंड्स, एक क्वेश्चन में आपको मैं तीन से चार सेकंड का समय दूंगा। अगर आप लोगों को ज़्यादा समय चाहिए तो आप लोग वीडियो को रोक के भी अपना राइट आंसर सोच सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, संविधान की आत्मा किसे कहते हैं? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए, संविधान की आत्मा कहा जाता है प्रस्तावना को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, आपके जितने भी क्वेश्चंस राइट होते चलें तो आप लोग वीडियो को पॉज करके अपना कमेंट बॉक्स में राइट आंसर जरूर टाइप कर दिया करें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख सकते हैं, वायुदाब को किस यंत्र की सहायता से मापा जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखें, वायुदाब को बैरोमीटर यंत्र की सहायता से मापा जा सकता है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाक स्टेट किन देशों को जोड़ता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए, पाक स्टेट भारत और श्रीलंका इन्हीं दो देशों को जोड़ता है। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत के किस राज्य में न्यूनतम जनसंख्या है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए, भारत के सिक्किम राज्य में न्यूनतम जनसंख्या है। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। न्यूनतम सिक्किम में है और अधिकतम की बात करें तो यूपी में यानी कि उत्तर प्रदेश। क्षेत्रफल की बात करें तो क्षेत्रफल में सबसे ज़्यादा छोटा राज्य है गोवा और क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य है राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए, सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी गया में। ऑप्शन डी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, साइमन कमीशन का भारत आगमन सर्वप्रथम किस वर्ष में हुआ था? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताएं। तो देखिए, साइमन कमीशन का भारत में आगमन हुआ था सर्वप्रथम 1928 ईस्वी में। ऑप्शन बी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस अनुच्छेद के अंतर्गत संविधान संशोधन किया जा सकता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए, अनुच्छेद 368 के तहत संविधान संशोधन किया जा सकता है। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूर्य का ताप हम तक पहुंचता है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं।
तो देखिए सूर्य का ताप हम तक पहुंचता है विकिरण द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताएं। तो देखिए ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम है calcium hypochlorite. Option B correct होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा और लास्ट में भी एक क्वेश्चन आप लोगों से मैं पूछूंगा, उसका भी जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। ये रहा लास्ट क्वेश्चन। प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताएं। तो देखिए प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है 8 मार्च को। ऑप्शन ए करेक्ट होगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर। तो अब मैं पूछता हूँ वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, ये रहा आप लोगों के लिए क्वेश्चन। यहाँ पे देख सकते हैं दर्जी वस्त्र और कृषक के बाद यहाँ पे प्रश्नवाचक का चिन्ह लगा है, क्या यहाँ पे आएगा? फसल, हल, फावड़ा एंड भूमि यहाँ पे देख सकते हैं। तो जो भी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा टाइप करके। और 10 क्वेश्चंस में से आपके जितने भी क्वेश्चंस राइट हुए हैं तो आप लोग अपना स्कोर एंड नाम ज़रूर टाइप करके बताइएगा। इस वीडियो को शेयर करें और वीडियो हमारा कैसा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। चैनल को अभी तक हमारे सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑन कर लें। आपको इस चैनल से डेली टेस्ट की वीडियो समय से मिलती रहेगी। Thanks for watching.